दोस्तों, आप अपने फेसबुक अकाउंट को हमेशा के लिए डिलीट करना चाहते हैं तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही स्पेशल है, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने फेसबुक अकाउंट को परमानेंटली हमेशा के लिए कैसे डिलीट करेंगे। दोस्तों, आपने एक से ज़्यादा अकाउंट बना लिए हैं या फिर आप नया अकाउंट बनाना चाहते हैं और आप अपना पुराना अकाउंट है वो डिलीट करना चाहते हैं। आप चाहते हैं कि आपका पुराना अकाउंट किसी को भी नहीं दिखे, फेसबुक सर्च में भी नहीं आए, तो उसके लिए आपको अपनी फेसबुक आईडी को परमानेंटली डिलीट करना पड़ेगा। तो कैसे आप अपने फेसबुक अकाउंट को डिलीट करेंगे, जानने के लिए वीडियो को लाइक करें और ध्यान से एंड तक देखें। और अगर हमारे चैनल या फिर पेज पे नए हैं तो ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब और फॉलो ज़रूर करें। तो आइए दोस्तों, मैं आपको बताता हूं आप अपने फेसबुक अकाउंट को परमानेंटली कैसे डिलीट करेंगे। अगर आप अपने फेसबुक अकाउंट को हमेशा के लिए डिलीट करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। उसके लिए आपको क्या करना है, अपने फेसबुक को ओपन करना है। फेसबुक ओपन करने के बाद में आपको अपने फेसबुक की प्रोफाइल वाले सेक्शन पे क्लिक करना है। प्रोफाइल वाले सेक्शन पे क्लिक करने के बाद में आपको स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक सेटिंग्स और प्राइवेसी का ऑप्शन मिलता है, तो आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पे क्लिक करना है। सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पे क्लिक करने के बाद में सबसे ऊपर आपको एक सेटिंग्स का ऑप्शन मिलता है, तो आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको सबसे ऊपर एक ऑप्शन मिलता है अकाउंट सेंटर का, तो आपको अकाउंट सेंटर पे क्लिक करना है। कहीं पे भी अकाउंट सेंटर पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको पर्सनल डिटेल्स का ऑप्शन मिलता है, तो आपको पर्सनल डिटेल्स पे क्लिक करना है। पर्सनल डिटेल्स पे क्लिक करने के बाद में सबसे लास्ट में नीचे आपको एक सेटिंग मिलता है, एक ऑप्शन मिलता है अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल। तो आपको अपना अकाउंट हमेशा के लिए डिलीट करने के लिए अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल पे क्लिक करना है। पर क्लिक करने के बाद में आपको नीचे एक ऑप्शन मिलता है डीएक्टिवेशन और डिलीटेशन, तो आपको डीएक्टिवेशन और डिलीटेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद में आपके सामने मल्टीपल अकाउंट्स के ऑप्शन मिल जाएंगे आपको। आपका फेसबुक अकाउंट आपको देखने को यहाँ पर मिल सकता है, आपका इंस्टाग्राम अकाउंट यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो आपको यहाँ पे उस अकाउंट को सेलेक्ट करना है जिसको आप हमेशा के लिए डिलीट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान से उसी अकाउंट को सेलेक्ट करना है, गलती से आपको दूसरा अकाउंट डिलीट नहीं कर देना है। कल अकाउंट सेंटर से फेसबुक से आप इंस्टाग्राम अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं, इंस्टाग्राम से फेसबुक अकाउंट डिलीट हो जाता है। तो आपको यहाँ पर उस अकाउंट को ध्यान से सेलेक्ट करना है जिस अकाउंट को आपको डिलीट करना है। तो हमें यहाँ पर Facebook account delete करना है, तो आपको फेसबुक का लोगो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, अपने अकाउंट का नाम यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो आपको अपना अकाउंट सेलेक्ट कर लेना है। फेसबुक अकाउंट सेलेक्ट करने के बाद में अब आपके सामने दो ऑप्शन आते हैं, डीएक्टिवेट अकाउंट और डिलीट अकाउंट। तो इन दोनों के बारे में आपको मैं समझा देता हूँ। डीएक्टिवेट अकाउंट का मतलब होता है deactivating your account is temporary, यहाँ पे लिखा हुआ आप देख सकते हो।
यानी कि आप अपने फेसबुक अकाउंट को कुछ टाइम के लिए डीएक्टिवेट करना चाहते हैं, आप फेसबुक से रेस्ट लेना चाहते हैं तो आप डीएक्टिवेट पे क्लिक करेंगे तो कुछ टाइम के लिए जो आप सेलेक्ट करोगे उस टाइम तक फेसबुक पे आपकी आईडी नहीं दिखेगी। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं फेसबुक पे अपने अकाउंट को हमेशा के लिए परमानेंटली डिलीट करने के लिए, तो उसके लिए आपको डिलीट अकाउंट पे सेलेक्ट करना है। इसमें आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है deleting your account is permanent. इसके बाद में आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद में आपके सामने आपकी फेसबुक आईडी से जो आपने पेज बनाए हुए हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगे। आप अपना Facebook account delete कर रहे हो तो उसके साथ में आपके जो फेसबुक के पेज है वो भी डिलीट हो जाएंगे। तो ये यहाँ पे ये कह रहा है कि अगर आपके पेज ये इम्पोर्टेंट है तो आप इसको तो आप इस पेज के अंदर किसी दूसरे को एडमिन बना सकते हो। अगर आपके पेज को इम्पोर्टेंट नहीं है तो आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद में अब फेसबुक की तरफ से ये कह रहे हैं कि आपको किस रीज़न से अपना Facebook account delete करना है, अगर आपको कुछ हेल्प चाहिए तो बताइए। तो आपको यहाँ पे कोई भी रीज़न सेलेक्ट कर लेना है। जैसे मैं ये पहला वाला रीज़न सेलेक्ट कर लेता हूँ। ऐसा नहीं है कि कौन सा रीज़न सेलेक्ट करना है, कोई सा भी रीज़न आप सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद में आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको बोलेगा कि एडिट नोटिफिकेशन सेटिंग, आप यहाँ पे सेटिंग कर सकते हो, लेकिन हमें कोई सेटिंग नहीं करना है, हमें कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद में अब आपके सामने बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग आता है। थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपके सामने डाउनलोड योर फेसबुक इन्फॉर्मेशन का सेटिंग आता है, डाउनलोड इन्फो का सेटिंग है। इस पे डाउनलोड, इस पे क्लिक करके आप अपने फेसबुक की जो फ़ोटोज़ है, जो पोस्ट है, उसको डाउनलोड कर सकते हैं। क्योंकि आपने बहुत टाइम पहले अपने फेसबुक पे अकाउंट बनाया होगा तो उसमें बहुत सारे आपने फ़ोटोज़ पोस्ट किए होंगे, वीडियोज़ पोस्ट किए होंगे, वो यहाँ पे आपको डाउनलोड कर लेना है। क्योंकि आप फेसबुक अकाउंट को डिलीट कर दोगे तो फ़ोटोज़ वीडियोज़ सारे एक साथ डिलीट हो जाएंगे। तो आपको अगर अपना फ़ोटोज़ डिलीट नहीं करना है, आपको फ़ोटो यहाँ से डाउनलोड इन्फो पे क्लिक करके आपको डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद में आपको नीचे आना है, नीचे आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद में अब यहाँ पे आपको अपना फेसबुक का जो करंट पासवर्ड है वो यहाँ पे आपको एंटर करना है। अगर आपको पासवर्ड पता नहीं है तो आप फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करके पासवर्ड को रीसेट कर सकते हैं। अगर वहाँ से भी आपको पासवर्ड रीसेट नहीं होता है तो मैंने एक वीडियो बना रखा है इंस्टाग्राम अकाउंट का पासवर्ड कैसे पता करें, तो उस वीडियो में जाके भी आप चेक कर सकते हो। जैसे इंस्टाग्राम का पासवर्ड पता करेंगे वैसे ही आप फेसबुक आईडी का भी पासवर्ड पता कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे अपना पासवर्ड एंटर कर देते हैं।
तो मैंने यहाँ पे अपने आईडी का पासवर्ड एंटर कर दिया है। पासवर्ड एंटर करने के बाद में आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे तो आपके सामने डिलीट अकाउंट का ऑप्शन आ जाता है। तो आपको डिलीट अकाउंट पे क्लिक करके अपना अकाउंट डिलीट कर देना है। लेकिन उससे पहले एक इम्पोर्टेंट बात, अगर आप अपने फेसबुक अकाउंट को परमानेंटली डिलीट करना चाहते हैं तो ये प्रोसेस करने के बाद में आपको 30 दिन तक दोबारा अपने फेसबुक आईडी को लॉगिन नहीं करना है, नहीं तो आपका डिलीट का जो प्रोसेस है वो रुक जाएगा। अगर आप वापस रीएक्टिवेट करना चाहते हैं अपने अकाउंट को तो उसके लिए आपको 30 दिन से पहले पहले आप अपने फेसबुक आईडी को फेसबुक आईडी और पासवर्ड डाल के वापस लॉगिन कर लेंगे। आपका अकाउंट वापस रीएक्टिवेट हो जाएगा, आपका अकाउंट एज it is आपको वापस मिल जाएगा। अगर आप परमानेंट डिलीट करना चाहते हैं तो आपको 30 दिन तक लॉगिन नहीं करना है और आपको डिलीट अकाउंट पे क्लिक करके अपना अकाउंट डिलीट कर देना है। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आप अपने फेसबुक अकाउंट को हमेशा के लिए परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।